Hello friends, welcome to side effect channel. अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, स्पेशली फॉर TISSNET. और मैं आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप लास्ट सेवन डेज क्या करो। उससे पहले मैं बता दूं, जितने भी मैंने 2019 के वीडियो अपलोड किए हैं TISSNET 2019 बोलकर, और सारे इंपॉर्टेंट वीडियो है, आप सारा इंपॉर्टेंट वीडियो एक बार देख लो, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो लास्ट सेवन डेज क्या करना है आपको, सबसे पहली बात तो जो स्टूडेंट मुझे बोलते थे सर मेरा अभी कैट एग्ज़ाम है, मेरा जैट एग्ज़ाम है, मैं जैट दे दूँ तब मैं टीस की तैयारी करूँ। अब आपको तो कोई एग्ज़ाम नहीं है, सबसे पहली बात। अब आपका टीसी पड़ेगा नेक्स्ट वीक, तो आपको इन सेवन डेज में क्या करना है, आपको कोई बहाना नहीं चलेगा कि हाँ मेरा ये एग्ज़ाम है। आपको करो या मरो है, ये आपका समय आ गया। अगर आपने सेवन डेज अच्छा से नहीं पढ़ रहे हो, अच्छा से रिवीजन नहीं कर रहे हो, तो आपको सारे जितने भी मेहनत किए वो बेकार चले जाएंगे। तो आपको क्या करना है इन सेवन डेज में, देखो केवल जीके पढ़ने से नहीं, केवल जीके पढ़ने से नहीं होगा इन सेवन डेज में। आपको जीके भी पढ़ना है, आपको इंग्लिश भी पढ़ना है, आपको मैथ्स भी पढ़ना है एंड लॉजिकल रीजनिंग भी पढ़ना है, तीनों पढ़ना है इन सेवन डेज में। क्योंकि अगर आप केवल जीके पढ़ते रह जाओगे तो आपका स्पीड कम हो जाएगा एग्जामिनेशन में मैथ एंड लॉजिकल रीजनिंग देने के लिए। क्योंकि हमारा दिमाग ऐसा सोचता ही है कि हम एक ही चीज़ को लगातार पढ़ते रहते हैं तो एक चीज़ को समझने में हमें थोड़ी मुश्किल आती है। तो आपको सभी को अपने जितने भी टाइम देते हो, आप फोर्टी परसेंट जीके के लिए टाइम दो, टाइम में से forty percent, thirty percent English के लिए and thirty percent math and logical reasoning के लिए। अगर आप जितना भी टाइम पढ़ते हो उतना में से टाइम आप माने कि छः आवर्स आप पढ़ोगे, तो इनमें से आप फोर्टी परसेंट सिक्स आवर्स का जीके में दो, इंग्लिश में दो थर्टी परसेंट एंड मैथ्स का भी लॉजिकल रीजनिंग का भी थर्टी परसेंट दो अपने एग्जामिनेशन के सेवन डेज में तैयारी करने के लिए। ऐसा ही है क्योंकि कभी-कभी कभी-कभी स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि सेवन डेज पूरा लगातार पढ़ते रहेंगे अपना जीके और बाकी सबका मैथ्स का लॉजिकल रीजनिंग का थोड़ा प्रैक्टिस में वो कमी कर देते हैं, जो जाके एग्जाम में उन लोग सॉल्व कर लेते हो। आप लोग सॉल्व कर लोगे, मैं बोल रहा हूँ कि आप लोग सॉल्व कर लोगे, लेकिन जो टाइम लगाओगे, जो लॉजिकल रीजनिंग के लिए टाइम लगाओगे, जो डीआई के लिए टाइम लगाओगे आप लोग, जो मैथ्स के लिए टाइम लगाओगे, उससे आपका क्या होगा कि आप इसी के चक्कर में फंस के आपका एग्जामिनेशन में वैसे तो नेगेटिव मार्किंग नहीं है, लेकिन आप क्वेश्चन पढ़ने में भी रीडिंग कंप्रेशन में आप फंस जाओगे या जीके में ही आपको कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाओगे। तो सारे इन सेवन डेज में आपको जीके भी पढ़ना है, इंग्लिश भी पढ़ना है, लॉजिकल रीजनिंग भी पढ़ना है, पढ़ना ही पढ़ना है सभी को। अब मिनिमम, अब मैक्सिमम मिनिमम तो सिक्स आवर्स पढ़ना ही पढ़ना है दिन में, कभी भी मिला के लगातार पढ़ो या मत पढ़ो, मिनिमम तो कम से कम सिक्स आवर्स, मैक्सिमम जितना आपको मन है वो पढ़ सकते हो। तो रही बात इस बात के लिए एक कंडीशन भी है, मैं बता दे रहा हूँ टर्म्स एंड कंडीशन जो आप पढ़ते हो कभी कभी तो इस बात के लिए कंडीशन क्या है, एक ही कंडीशन मैं बताऊंगा। अगर आपको लगता है कि मेरा इंग्लिश का कोई भी क्वेश्चन आ जाए मैं सॉल्व कर दूंगा, तो आपको उसी सब्जेक्ट में थोड़ा कम टाइम देना है, बाकी सब के लिए ज़्यादा टाइम देना है। एक कंडीशन फॉलो करना। अगर किसी को लगता है कि मेरा मैथ्स पूरा हंड्रेड परसेंट कंप्लीट है, English logical reasoning hundred percent complete है, तो उसमें थोड़ा कम टाइम देना है, उसके लिए थोड़ा कम टाइम देना है। ये नहीं बोल रहा हूँ कि पढ़ना ही मत, पढ़ोगे तो प्रैक्टिस छूटेगा, तो आपका प्रैक्टिस से आपका जो स्पीड जो तैयार हुआ था वो कम जाएगा। तो पढ़ना नहीं है, टाइम कम देना उस पर कि हाँ कम इतने समय ही पढ़ो तो आपका तैयारी अच्छा रहेगा। लेकिन आपको पढ़ना जरूरी है इन सेवन डेज में। तो सेवन डेज में, और किन्हीं को लगता है कि मेरा इंग्लिश भी ठीक है, मैथ, मैथमेटिक्स भी ठीक है, लॉजिकल रीजनिंग ठीक है, तो जीके के लिए ज़्यादा टाइम दे सकते हो, लेकिन प्रैक्टिस करते रहना वन आवर टू आवर कम से कम इंग्लिश के लिए भी, math mathematics and logical reasoning के लिए ये बहुत ज़रूरी है। ये सेवन डेज में आपको करना। सेवन डेज के लिए केवल जीके के लिए नहीं बनाया आपको लिए, तो जीके ही सोच के मत चलना। अगर जीके आता है, अगर मैथ्स नहीं आता तो क्या आप एचआरएम क्लियर कर पाओगे, ये बताओ मेरे को। जीके आता है, इंग्लिश नहीं आता तो क्या एचआरएम क्लियर कर पाओगे? एचआरएम जिन्होंने भी भरा है, अभी बता दे रहा हूँ, उनको सभी में अच्छा रहना पड़ेगा, सभी को बैलेंस करके चलना पड़ेगा। बाकी सब कोर्सेज का कटऑफ बहुत लो है, fifty, sixty, sixty five, sixty six ऐसा कट ऑफ जाता है जनरल लोगों का, तो उनके लिए ये रूल्स फॉलो करेंगे, लेकिन आपका भी एक भलाई हो जाएगा, क्योंकि जितना आप ज़्यादा पढ़ोगे आपको सिलेक्शन होने का चांसेस ज़्यादा है। जब मेरिट लिस्ट बनेगा, कट ऑफ तो क्लियर कर लोगे, मेरिट लिस्ट भी, भी तो जाना है आपको। तो ये मत सोचना कि मेरा कट ऑफ कम है तो मैं कम पढ़ूं। जितना ज़्यादा पढ़ोगा उतना आपके लिए बेनिफिट होगा, उतना आप कंपटीशन को हटाओगे, वो भी आपको फ़ायदा रहेगा। मैं अपने रेगुलर व्यूअर्स को और जो मेरे वीडियो वॉच करते हैं, मैं हमेशा कुछ ना कुछ कभी ना कभी आपको ये सब सजेशन देते रहता हूँ, ताकि आप अपना जो प्रिपरेशन और तैयारी अच्छे से लगा रहे और आप मोटिवेट रहो, ताकि आपको कुछ प्रॉब्लम ना आए बीच में। हमेशा हर एग्जाम में एक स्टूडेंट कभी ना कभी मोटिव डीमोटिवेट हो जाता है कि अब मेरे से नहीं होगा, लेकिन आपको मोटिवेट हमेशा रहना है अपने एग्जामिनेशन में। और लास्ट जो मैं बोल रहा हूँ वो सुन लो, इतना तो आपको समझ आ ही गया होगा। लास्ट, हमको किसी बात का प्रेशर नहीं लेना, हमको किसी एग्जाम का प्रेशर नहीं लेना, इंक्लूडिंग TISSNET, कि जो होगा अच्छे के लिए होगा, ऐसा सोच के चलना है। आप अगर अभी प्रेशर ले लोगे तो आपको मैं गारंटी बोल रहा हूँ, आप जीके भूलते रहोगे। आप जो भी पढ़ते जाओगे उस वक्त के लिए याद रहेगा, आप टेंशन में रहोगे, डिप्रेशन में रहोगे तो आपको बहुत ही प्रॉब्लम होगा अपने जीके को लेकर रिलेटेड। और आपका जितना होगा तो आपका स्पीड घटेगा मैथमेटिक्स का, लॉजिकल रीजनिंग का। एग्जाम में किसी बात का प्रेशर नहीं लेना है, जो रिजल्ट होगा अच्छा होगा ये सोच के चलना है। तो आप गलती मत करना किसी बात का टेंशन लेकर कि हाँ मुझे मुझे अभी कैसे भी एग्ज़ाम का तैयारी करना है, ये बाकी है वो बाकी है। कभी भी कोई हंड्रेड परसेंट कंप्लीट नहीं देता है, कोई हंड्रेड में से हंड्रेड आंसर नहीं देता है कोई भी एग्जामिनेशन में, ऐसा सोच के चलना है। आप सोचोगे कि मेरा हंड्रेड में से हंड्रेड आ जाएगा और उसी को डिप्रेशन ले लोगे, तो ये मत सोचना। हाँ, कट ऑफ क्लियर करना है ये सोच के चलना है सबसे पहली बात। सबसे पहली बात तो कट ऑफ का बात करो, नाइन्टी लाना है, हंड्रेड में से नाइन्टी नाइन लाना है, ये सब छोड़ना सोचना भूल जाओ अभी। जितना हो सके तो सेवन सेवेंटी एट्टी के सेवेंटी फाइव एटी फाइव के बीच ही सोचो, तब आपका एग्ज़ाम निकल जाएगा ईजिली। जो भी कोर्सेस है डिफरेंट डिफरेंट कट ऑफ जाते हैं वो मैं जानता हूँ, आप भी जानते हैं, मैंने भी बताया है बहुत बार। तो ये मत सोचना कि हाँ मुझे हंड्रेड में से हंड्रेड ही आ जाए, वो सोच के आप प्रेशर मत लेना कभी। जितना ज़्यादा पढ़ो, जितना अच्छे से पढ़ो, जितना पढ़ो उसको याद रख पाओ वो सोच के चलना। जितना पढ़ो उसको दिमाग में रख पाओ। इतना पढ़ लिए कि अब दिमाग ही में नहीं आ रहा है मुझे, या आपको जो जो भी पढ़ा था वो भी भूल गए जीके में, तो ऐसा नहीं चलना। जितना पढ़ो उसको अच्छे से मेमोराइज करके रखो। गलत हो जाएगा जब आप प्रेशर ले लोगे या ज़्यादा ही ज़्यादा पढ़ लोगे तब, जीके की बात करता हूँ तो। तो ये सब नहीं करना है सेवन डेज में आपको। सेवन डेज में सभी को प्रेशर आ जाती है एग्जामिनेशन की, किसी भी एग्जामिनेशन की, और वो ज़्यादा ही पढ़ने लगेंगे। जब पहले नहीं पढ़े तो अभी अचानक ज़्यादा पढ़ने लगेंगे तो वो भी बुरा है। बराबर रखना, थोड़ा टाइम ज़्यादा देना अपने कोर्स के लिए, अपने एग्जामिनेशन के लिए, अपने प्रोग्राम के लिए और अपने जो भी तैयारी की है उसके लिए। तो यही मैं बात आपको बताना चाहता था सेवन डेज का। तो I hope आप समझ चुके होंगे। और जितना ज़्यादा हो सके तो प्रैक्टिस करना सारे क्वेश्चन को लेकर, तो अच्छा रहेगा। तो ओके फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। Thank you.